दोस्तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपसे बात करने वाला हूँ इस शरम पोर्टल के बारे में इस शरम पोर्टल जैसे के आप यहाँ पर देख रहे हो यहाँ स्क्रीन पे आपको इस शरम की साइट जो है यहाँ पर ओपन मेने कर रखे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपका इस शरम कार्ड है आपके पास में और उसके अंदर कोई भी आपको सुधार करना है जैसे के उसके अंदर कोई भी अपडेशन आपको करनी है नाम में गलती है, date of birth में गलती है, father name में गलती है या फिर आपके husband name में गलती है या फिर आपकी जो bank detail है वो सही नहीं है उसमें updation करना चाहते हो कोई भी सुधार, कोई भी updation, कोई भी correction आप करना चाहते हो अपने e-shram card के अंदर और आप आ रहे हो इस वाली website पर e-shram card की ये official website है आप यहाँ पर आने के बाद में अपने e-shram card के अंदर correction करना चाहते हो, उसमें सुधार करना चाहते हो और यहाँ जैसे ही आप आते हो तो आपके सामने ये वाला पूरा interface आ जाता है और यहाँ एक error हमें दिखाई देता है update profile is temporarily not available on e-shram portal इस तरीके से यहाँ पर हमें ये वाला error दिखाई देता है ये error हमें क्यों आ रहा है और ये कब तक error हमें आता रहेगा ये जो आप देख रहे हो error ये कब तक आता रहेगा और ये सही कैसे होगा पास से 6 दिन हो गए इस वाली site पर आने के बाद में जब भी हम अपने e-shram card के अंदर कुछ भी करना चाते है adaptation करना चाते है सुधार करना चाते है तो ये error हमें आ जाता है अब ये error आने के बाद में हम अपने e-shram card के अंदर कोई भी सुधार नहीं कर पा रहे हैं जैसे के यहाँ पर आप देख सकते हो already registered एक option होता है यहाँ पर जैसे हम इस पर किलिक करते हैं तो यहाँ पर हमारे सामने यह तीन option खुल जाते हैं तो पहले क्या होता था जैसे हम update profile using आधार इस पर किलिक करते थे तो हमारे सामने दूसरा पेज आता था लेकिन अभी भी हमारे सामने यह एरर आ रहा है तो यह एरर आपको क्यों आ रहा है सबसे पहले तो आपको यह समझना होगा यह एरर क्यों आ रहा है और आप अपने इस शर्म कार्ड के अंदर जो सुधार करना चाहते हो वो सुधार कैसे होगा व शरम काट की जो ये ओफिसल वेब साइट है इसमें जो ये एरर आ रहा है ये उपर से पॉर्टल में वर्क चल रहा है काम चल रहा है जिस वज़ा से इस पॉर्टल को अभी बंद कर रखा है आप इसमें कोई भी अपडेशन नहीं कर सकते अब ये उपर से अधिकारियों की तर करना पड़ेगा जैसे ही ये पॉर्टल चालू होगा इसमें अपडेशन चालू होगा हम वीडियो बना करके भी आपको बता देंगे कि ये चालू हो चुका है अब आप जो है अपना काम कर सकते हो तो जैसे कि आपने यहां पर ये देखा ये एरर आ रहा है और ये चल नही दे रहा है और ये शरम में हम कुछ भी अपडेशन नहीं कर पा रहे हैं तो ये उपर से ही प्रॉब्लम है इसके लिए आपको सिर्फ वेट करना पड़ेगा और कुछ नहीं है इसका इलाज सिर्फ वेट है वेट करो और बाकी ज्यादा जानकारी के लिए अगर आप हमसे ब जैसे के यहाँ पर ये एरर आ रहा है तो एक दूसरा तरीका भी होता था यहाँ पर जैसे हम इसके बैक वाले उप्शन पर किलिक करते थे बैक उप्शन पर किलिक करने के बाद में ये वाला इंटरफेस हमारे सामने आ जाता है अब अगर हम यहाँ पर अपना नंबर डालत नमबर डालने के बाद में नीचे जो यह capture का option आता है इसको भी हमें भरना होता है तो हम इसको भी भर लेते हैं नमबर डल गया उसके बाद में capture डल गया अब यहां पर यह yes और no के यह दो option आते हैं तो हमें यहां पर इन दोनों को no करना होता है तो हम यहाँ पर no पर टिक करते हैं उसके बाद में send OTP पर हमें किलिक करना होता है जैसे हम send OTP पर किलिक करते हैं तो हमारे नमबर पर एक OTP जाता है और वो OTP हमें यहाँ पर डालना होता है तो जैसे के OTP आ चुका है हम डाल लेते हैं OTP डालने के बाद में फिर से सब्मिट करना होता है, अब यहां फर हम से ही कह रहा है कि अपना आधार नंबर डालो, तो जल्दी से हम आधार नंबर भी डाल लेते हैं, आधार नंबर डालने के बाद में फिर से यह कैप्चर डालना होता है, उसके बाद में यहां आई अगरी सा CP9 में सुधार सकते कि tai menstrual कर सकते मैंने सब कुछ करके देख लिया बस आपको पूख लिए कर राप करना होगा और कुछ नहीं किरना हैms 3 करना है जैसे इस साइट चलेगा वीडियो बना करके आपको बता दें आई होब कि आप वीडियो इच्छ लिए पुर सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ना भूले जी मिलते हैं आप से अगली वीडियो में